हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए Maggi pizza recipe. ये रेसिपी केवल 10 मिनट बन के तैयार होती है, बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Maggi pizza बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पिज्ज़ा बेस ले लिया है। रेडीमेड पिज्जा बेस है, आप चाहे तो घर पे भी होममेड पिज्जा बेस बना सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहे तो ना ये ये पिज़्ज़ा के बीच में से ना ऐसे इसमें कट लगा सकते हैं, ठीक है, मतलब पिज़्ज़े का डबल लेयर बना सकते हैं। और फिर मैंने इसके ऊपर लगा दिया है ये शेजवान चटनी और पिज़्ज़ा सॉस। तो यहाँ पे ऐसे मिक्स करके इसे ऐसे फैला देंगे। आप चाहे तो इस पर टमाटो केचप भी लगा सकते हैं। और अगर पिज़्ज़ा का फ्लेवर चाहिए ना तो पिज़्ज़ा सॉस ज़रूरी होता है, तो आप पिज़्ज़ा सॉस लगाएं। और फिर मैंने यहाँ पे चीज़ डाल दी है, ठीक है। तो यहाँ पे चीज़ डाल दिया है मैंने। और उसके बाद मैंने यहाँ पे मैगी बना के रखी हुई है और इस पे मैगी ऐसे फैला देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, पूरा ऐसे फैला देना है पूरा पिज़्ज़ा पे। तो यहाँ पे मैंने मैगी रख दिया है। मैगी और पिज़्ज़ा का बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसे इसे ऐसे फैला के पूरी तरह से रख देंगे हम। यहाँ पे देखिए हो गया। और अब मैं इस पे रख दूँगी सब्जियाँ। तो सब्जियों मैंने ले लिया यहाँ पे शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर, आप चाहे तो कॉर्न, पनीर या फिर आपको जो भी सब्जियाँ पसंद है, मशरूम वगैरह भी आप इस पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप पिज़्ज़ा का ऐसे सजावट कर लीजिए, ठीक है। और अब मैं डाल दूँगी इस पर भर कर, एकदम भर कर डालना है चीज़। बहुत ज़्यादा चीज़ चाहिए तो चीज़ थोड़ा ज़्यादा ही डालें। तो यहाँ पे चीज़ डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए हो गया हमारा पिज़्ज़ा का सजावट। तो ये तो इतना सुंदर दिखता है ना, आपको नज़दीक से दिखाते हैं। ये देखिए, वाह कितना सुंदर दिख रहा है। तो अब इस पर हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं इस पर, अगर आपके पास ऑरिगेनो है तो। मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स, काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। तो यहाँ तो यहाँ पे अब हम पिज़्ज़ा को बेक कर लेंगे। तो पिज़्ज़ा बेक करने के लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है गरम होने के लिए। दस मिनट के लिए दस मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था बिल्कुल लो फ्लेम पे, ताकि कढ़ाई हमारी अच्छे से हीट हो जाए। तो यहाँ पे बहुत ही सावधानी से आपको ये स्टैंड इसमें डाल देना है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप कटोरी भी इसमें कढ़ाई के बीचों बीच रख सकते हैं। उसके बाद पिज़्ज़ा बेस को ना एक प्लेट में करके रख दीजिएगा, ठीक है। और 10 से 15 मिनट के लिए आप बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे ढक के छोड़ दीजिएगा। तो 10 मिनट बाद आप 10 से 15 मिनट बाद आप देखेंगे कि ये चीज़ जो है ना अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगी। जब चीज़ मेल्ट हो, हो गई हो ना तो आप गैस ऑफ़ कर दीजिएगा। और पिज्ज़ा बेस जो है ना मेरा दस मिनट, दस से पंद्रह मिनट बन के वो भी पूरी अच्छी तरीके से पक जाता है। बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि पिज्ज़ा बेस कैसे पता चलेगा कि पका है। दस मिनट होता लगता है पकने में। तो जब तक चीज़ हमारी मेल्ट होती है तब तक पिज़्ज़ा बेस भी जो है पक जाता है। तो यहाँ पे आपको कट करके दिखा देते हैं। एकदम अच्छी तरीके से हमारा बेस जो है पक के तैयार हो चुका है। पिज़्ज़ा हमारा पूरी तरह से बन के तैयार हो चुका है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। जो मैगी और पिज़्ज़ा का कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक अगले नई रेसिपी के साथ।